नमस्कार दोस्तों, Big Bull marketing के यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। सो गाइज, वीडियो शुरू करने से पहले प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक कीजिए, धन्यवाद। तो गाइज आज हम डिस्कस करेंगे इंडियन बुल हाउसिंग फाइनेंस के बारे में, क्या आपको इस शेयर पे निवेश करना चाहिए नहीं, और इसका शेयर का जो है चार्ट पे क्या सेटअप बन रहा है, कहाँ पे आपने जो है स्टॉप लॉस रखना है, कहाँ पे जो है नेक्स्ट लेवल टच होगा, वो सारा हम आपके लिए क्लियर कर देंगे। आपको जो है इसका टेक्निकल और फंडामेंटल एनालिसिस जो है करके देंगे, पूरा आपको एक्सप्लेन करके कि फंडामेंटल्स क्या इंडिकेट करे, चार्ट पे क्या जो है हमें इंडिकेशन मिल रहा है, क्या टारगेट बैठ सकते हैं। तो चलिए स्टॉक का जो है गाइज आपको एनालिसिस जो है एक्सप्लेन करके देते हैं। यहाँ पे हम डिस्कस करेंगे इंडिया बुल्स हाउसिंग फाइनेंस के फंडामेंटल्स के बारे में कि इसके फंडामेंटल्स क्या इंडिकेट कर रहे हैं। तो सबसे पहले ओनरशिप के बारे में बात करें तो यहाँ पे आप देखते हैं फ्री फ्लोट में जो है 93% है, क्लोजली हेल्ड जो है 6% है। तो ये एक नेगेटिव पॉइंट है गाइस, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा ओनरशिप जो इनकी ओपन मार्केट में अवेलेबल है और ये वन ऑफ द रीज़न है क्यों हमें जो है 1400 का स्टॉक जो 1200-1300 के प्राइस में मिलता था किसी टाइम, वो आज 100 रुपये के लेवल पे मिल रहा है। तो उसका सबसे बड़ा मेन कारण ये है, यहाँ पे प्रमोटर्स और इंस्टीट्यूट ने अपना माल काफ़ी ज़्यादा बेचा और जो है ओपन मार्केट में अपनी शेयर होल्डिंग जो है डंप की है। तो ये ओनरशिप में गाइस हमें सबसे पहला जो है रेड फ्लैग देखने को मिल रहा है। तभी जो है कंपनी की पी में और वैल्यूएशन में हमें गिरावट देखने को मिली है। पी तो अभी काफ़ी ज़्यादा अंडर वैल्यूड जोन में आ चुकी है और काफ़ी चीप वैल्यूएशन में कंपनी का स्टॉक आपको मिल रहा है, लेकिन उसके पीछे सबसे बड़ा मेन कारण ये है कंपनी जो है प्रॉफिट नहीं बना पा रही, जिसकी वजह से इसकी पी में हमें जो है गिरावट देखने को मिली और वैल्यूएशन में भी गिरावट देखने को मिली। आप देखते हैं रेवेन्यू हर क्वार्टर के साथ गिरता गया, नेट इनकम भी हर क्वार्टर के साथ गिरती गई और प्रॉफिट मार्जिन भी हर क्वार्टर के साथ जो है गिरते गए, जिसकी वजह से हमें जो है शेयर के ग्रोथ एंड प्रॉफिटेबिलिटी में काफ़ी गिरावट देखने को मिली और वैल्यूएशन में भी हमें काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो है गिरावट देखने को मिली। बाकी कंपनी का gross profit, EBITDA, net income जो है अब स्लाइटली जो है इम्प्रूव हो रहा है, लेकिन अभी भी उसमें काफ़ी ज़्यादा जो है गाइस स्कोप है इम्प्रूवमेंट का। तो अभी भी कंपनी का स्टॉक जो है फंडामेंटली उतना स्ट्रॉन्ग नहीं हुआ है। कंपनी का डिविडेंड हिस्ट्री है, कंपनी ने जो है गाइस डिविडेंड देना अभी बंद कर दिया, कंपनी अभी आपको डिविडेंड नहीं दे रही गाइस। और कंपनी का जो फाइनेंशियल हेल्थ है, कंपनी ने जो है डेप्ट अपना कम किया है। कंपनी का फ्री कैश फ्लो जो है वो थोड़ा कम है, लेकिन ये कैश एंड इक्विवेलेंट्स कंपनी के वो भी कम है। तो गाइज ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है कि कंपनी ने अपना डेप्ट कम करने की कोशिश की है और फ्री कैश फ्लो और कैश एंड इक्विवेलेंट्स जो है बढ़ाने की कोशिश की है। लेकिन अभी भी गाइज कंपनी को काफ़ी जगह जो इम्प्रूवमेंट करनी है, कंपनी को अपना जो है बुक्स में जो है इम्प्रूवमेंट लानी है, कंपनी को अपना जो है कैश बढ़ाना है। तो अभी भी टाइम है गाइस कंपनी को इम्प्रूवमेंट करने के लिए। तो फंडामेंटल्स में आपको यही यही राय दूंगा, जब तक कंपनी का रेवेन्यू, नेट इनकम और प्रॉफिट मार्जिन अच्छे तरीके से ग्रो नहीं होते, प्रॉफिट मार्जिन अच्छे तरीके से ग्रो नहीं होती, तब तक जो आप स्टॉक में थोड़ा सोच समझ के जो है निवेश करिएगा गाइस। तो चलिए अब इसका चार्ट सेटअप आपको एक्सप्लेन करते हैं। तो गाइस यहाँ पे अब आपको जो है चार्ट सेटअप एक्सप्लेन करके देते हैं। तो यहाँ पे आप देखते हैं शेयर में हमें अपर लेवल से काफ़ी ज़्यादा सेलिंग देखने को मिली थी, काफ़ी ज़्यादा सेलिंग जो है स्टॉक में बनी थी और जो है काफ़ी ज़्यादा हमें एक वीक सेंटिमेंट स्टॉक में देखने को मिलता है। लेकिन यहाँ पे जो है अब एक सपोर्ट हमें बनता हुआ दिख रहा है। नाइन्टी वन के वहाँ एक स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जो है स्टॉक का बना हुआ है गाइस और यहाँ से जो एक बाइंग हमें देखने को मिल रही है, लेकिन मैं आपको यही राय दूँगा, यहाँ पे अभी स्टॉक को गाइस काफ़ी टाइम लग जाएगा अपर ट्रेंड पाने में और ऊपर से फंडामेंटल्स भी इतने स्ट्रॉन्ग नहीं है। अगर यहाँ से स्टॉक में एक बुलिश ट्रेंड बना रहा गाइस तो यहाँ पे आपको जो है 157 के टारगेट पहले देखने को मिलेंगे। और अभी यहाँ पे आप वन वन हंड्रेड सेवन का जो है स्टॉप लॉस लेके चलिए और 157 के टारगेट आपको देखने को मिल सकते हैं। 157 के लेवल भी टूटते हैं तो आपको यहाँ पे जो है 200 प्लस के टारगेट देखने को मिलेंगे। तो गाइज अभी यहाँ पे जो चार्ट सेटअप के हिसाब से रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो काफ़ी फेवरेबल फेवरेबल हमें लग रहा है। 107 का आप स्टॉप लॉस लेके चलिए 157 के टारगेट आपको इस शेयर में देखने को मिल सकते हैं। 157 के जो है रेजिस्टेंस लेवल टूटती है तो आपको यहाँ पे 200 के लेवल भी टच होते हुए दिख सकते हैं। तो गाइज़ आपको मैं यही राय दूँगा, रिस्क एंड रिवॉर्ड रेशियो अभी शॉर्ट टर्म के लिए यहाँ पे काफ़ी फेवरेबल है, तो इस शेयर में आप जो है पोजीशंस बना सकते हैं। तो आपने इन लेवल्स का ध्यान रखना है। 107 का स्टॉप लॉस लेके चलिए, 157 के आपको नेक्स्ट टारगेट देखने को मिल जाएंगे। तो गाइज़ ऐसे और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।